इस फ्रेम में तीन चित्र हैं। पहले चित्र में जैसे ही लिफ्ट का दरवाज़ा खुला, प्रिया और रोहन ने अपनी सबसे अच्छी दोस्त माया को देखा, जो उनका इंतज़ार कर रही थी। लिफ्ट के खुले दरवाजे के सामने माया हाथ में सफ़ेद छड़ी यानी व्हाइट केन लिए खड़ी है। और लिफ्ट के अंदर से प्रिया और रोहन उसको देखते ही उत्साह से भर जाते हैं। माया कहती है,
छुट्टियों के बाद स्कूल आना कितना अच्छा लग रहा है। मैंने तुम दोनों को छुट्टियों में बहुत याद किया।
प्रिया कहती है,
हाय माया, मैंने भी तुम्हें याद किया, लेकिन तुम खुद से कक्षा में कैसे पहुँची? तुम तो हमेशा अपनी कार के पास मेरा इंतज़ार करती थी।
माया उत्तर देती है।
मेरे जैसे अक्षमता वाले व्यक्तियों के लिए या दिव्यांगजनों के लिए एक नई विशेष पार्किंग बनाई गई है। इसमें फर्श पर और उनके पास के खंभे पर व्हील चेयर का चित्र बना है। यह पार्किंग गेट के करीब है, इसलिए मुझे ज़्यादा चलना नहीं पड़ा।
दूसरे चित्र में माया को इस विशेष पार्किंग के बारे में सोचते हुए दिखाया गया है। अपनी बात जारी रखते हुए माया कहती है,
यही नहीं, स्कूल के अंदर भी ब्रेल साइन बोर्ड, हैंडरेल और टैक्टाइल पथ के कारण एक जगह से दूसरी जगह आना जाना आसान हो गया है और मैं बिना किसी की मदद यहाँ तक आ गई।
प्रिया कहती है,
मैं तुम्हारे लिए बहुत खुश हूँ माया।
तीसरे चित्र में माया को ब्रेल साइन बोर्ड छूकर रास्ता पहचानते हुए दिखाया गया है और प्रिया भी वहीं खड़ी है।